आज के इस वीडियो में बताऊंगा कि किस तरीके से आप लेजर अगर डिलीट ना हो रहा हो तो क्या किया जा सकता है और क्यों लेजर डिलीट नहीं होगा तो आखिर कर क्या कारण है कि laser हमारा delete नहीं होता है कि वो delete नहीं होता है इसके बारे में जानेंगे कि हम देखे यहां पर कुछ entries हुई पड़ी है और यहां पर यह purchase की जो entry हुई है इसमें पार्टी है हमारी creditor party जिसका नाम है Goro ठीक है और तो यहाँ पर इसको open कर लेते हैं और यहाँ पर जैसे open करते हैं तो आपको दिखता है यहाँ पर कि यह जो है laser लगा हुए creditor party का जिसका की नाम है goro और यह हमारी creditor party है कौन सी पार्टी है? क्रेडिटर पार्टी तो अब गोरो जो है क्रेडिटर पार्टी है और इसका इस्तमाल हमने किसी entry में कर लिया है अब हम क्या करेंगे? चलेंगे देखेंगे कि गोरो वहला laser delete हो रहा है या नहीं हो रहा है तो laser को delete करने के लिए कहा जाना है alter पर चलना है तो यहाँ पर gateway of tele tele की main menu है यहाँ पर आप alter दिखाए ही परड़ा है यहाँ पर आजाईए और यहाँ से आजाईए laser पर और जैसे laser पर आते हैं तो गौरो नाम से था ना तो गौरो क्रेडिटर जो party हमारी यहाँ पर आकर के enter करते हैं और यहाँ पर alt के साथ depress करेंगे तो देखें यहाँ पर हम इसे delete ही नहीं कर पा रहे हैं यहाँ पर यह delete नहीं हो रहा है देख सकते हैं इसी तरह का कोई और भी laser है उसको हम देखने की कोशिश करेंगे एक बार वापिस से display में जाएंगे और यहाँ पर आते हैं तो यहाँ पर एक महेश नाम से laser बना हुआ है और यह भी creditor party का ही laser है यहाँ पर देख सकते हैं ओपर महेश लिखा हुआ है और यह भी creditor party का ही laser है तो अभी इसको delete करेंगे तो यह भी delete नहीं होगा तो चलिए डिलीट करने के लिए कहा चलते हैं? यहां से चलते हैं, अल्टर पर, ठीक है? यहां से लेजर पर आए, और यहां पर M टाइप करते हैं महेश के लिए, तो यहां पर महेश यह देखे, यह जो है creditor party है, महेश जो लिखा हुआ है उपर यह creditor party है, इसी को हम delete करते हैं तो alt के साथ deep press करता हूँ तो देखिए हम इसे delete नहीं कर पा रहे है alt के साथ deep press करके delete नहीं कर पा रहे है, कारण क्या है इसको not delete कर पाने का, कि हमने इसका use कर लिया है किसी entry में अब जब use कर लेंगे तो यह possible नहीं है कि आप इसको delete कर पाएंगे यहां से आके, तो पहले क्या करना होगा पहले उस entry को delete करना होगा जो कि आपने कर रखी है इसके लिए तो उन-उन entries को delete कर लेगे, तब यह laser delete हो जाएंगे तो कैसे उन entries को delete कर लेगे तो यहां पर आते हैं तो यहां पर जैसे ही आते हैं तो यहां पर आपको दिखेंगा क्या यह एक गौरोवाला entry है इसको हम ALT-D करके delete करेंगे तो इसके ALT-D कर रहे हैं और यहां पर enter कर रहे हैं तो यह delete हो गया ठीक है इसके बाद से एक और है गौरो वाला तो ये गौरो वाला फिर से डिलीट करेंगे अल्ट डी किया और एंटर किया तो ये भी डिलीट होगा अब ये कही बचा है गौरो वाला जो है ये एक ही बचा है अब यहाँ पर आ करके अल्ट डी करेंगे और इसको भी डिलीट क कहीं न कहीं और भी entries हुई पड़ी हैं जिसके कि चलते ही यह डिलीट नहीं हो रहा है तो दो बार depress करते हैं यहां पर date change करने की कोशिश करते हैं अल्ट के साथ F2 करते हैं एक चार और 2023 की बात करते हैं यहां से एक चार दो इस न आँगा कि गौरो वाली entry कहीं और तो नहीं है यानि क्रेडिटर पार्टी गौरो वाली entry अगर कहीं भी और होगी तो यह लेजर डिलीट होगा नहीं तो यहां से एक बार जी प्रेस करते हैं तो दीखे गौरो वाला यही एक लेजर है बाकी तो कुछ है ने तो यह तो गौरो वाला लेजर जो प्रेडिटर पार्टी का है उसको डिलीट करने की कोशिस करते हैं तो अब आपको अल्ट के साथ डी प्रेस करना आप देखिए यह डिलीट वाला उप्शन सो होने लगा यानि आप जब तक entry पास कर रखेंगे और entries में उसका use किया होगा उस लेजर थैंक यू पर वर्टी